माफिया अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ की हत्या के 40 दिन पूरे हो गए। प्रयागराज में मेडिकल के लिए काल्विन अस्पताल ले जाया गया था, जहां 15 अप्रैल को अतीक अशरफ की हत्या कर दी गई थी। आज यानी गुरुवार को अतीक और अशरफ का चालीसवां है। इस्लाम धर्म की रवायत के मुताबिक चालीसवें के दिन परिवार के सदस्य व अन्य करीबी मृतक की कब्र पर फूल चढ़ाते हैं और फातिहा पढ़ते हैं, लेकिन अभी तक वहां पर सन्नाटा पसरा हुआ है। अतीक की पत्नी शाइस्ता और अशरफ की पत्नी ज़ैनब अभी भी पुलिस की पहुंच से दूर है। तमाम कोशिशों के बाद भी पुलिस उनको पकड़ने में नाकामयाब रही। वहीं उमेश पाल हत्याकांड के आरोपी अतीक का करीबी बमबाज गुड्डू मुस्लिम का भी अभी तक कोई सुराग नहीं मिला है। पुलिस ने गुड्डू मुस्लिम पर पाँच लाख और शाइस्ता पर पचास हजार का इनाम रखा है।